करीब एक साल पहले की मर्डर मिस्ट्री को सुलझाते हुए आज गुरुग्राम पुलिस ने पाँच हजार रुपए के इनामी बदमाश को गिरफ्तार किया है। आरोपी की पहचान दिनेश निवासी गांधीनगर, अंकित निवासी रायबरेली उत्तर प्रदेश और इकबाल निवासी शक्ति पार्क के रूप में हुई है। मिली जानकारी के अनुसार करीब एक साल पहले हत्या करने के इरादे से हथियारों के साथ श्रवण के घर पहुंचे आरोपियों ने श्रवण के ना मिलने पर उनकी बहन के साथ मारपीट की। मारपीट के दौरान वह काफी चोटिल हो गई, जिससे उनकी मृत्यु हो गई। पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर पाँच दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है।
डीएलएफ फेज़ फोर ने तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है वेपन के साथ, जिनसे दो देसी कट्टे बरामद हुए हैं उनके कार्टेज के, लाइव कार्टेज के साथ, जिसके संबंध में केस रजिस्टर करके उनसे पूछताछ की गई। जो पूछताछ पे पता चला कि 10 एक 2020 को शिवाजी नगर थाने के इलाके में एक सरवण नाम के आदमी का मर्डर करने के लिए कुछ लड़के उसके घर में घुसे थे और वो सरवण उस दिन घर पे नहीं मिला तो उसकी बहन के साथ इन्होंने सरियों से और मारपीट की थी और बाद में उस औरत की मृत्यु हो गई थी, जिसके संबंध में केस रजिस्टर था और जिसमें ये बाई नेम अक्यूज थे। इन पे पाँच हज़ार का इनाम भी हरियाणा सरकार ने डिक्लेयर कर रखा था और ये उस मुकदमे में पीओ डिक्लेयर हो चुके थे कोर्ट से, जिनको अब गिरफ्तार किया गया है। अब भी ये पूछताछ में बात सामने आई है, अगर इनको गिरफ्तार नहीं किया जाता तो उस सरवण की हत्या के लिए घूम रहे थे।
कौन है सर आरोपी, कहाँ के रहने वाले हैं?
इसका दिनेश पुत्र नरेश निवासी मकान नंबर एक सौ बयासी बटे चार गली नंबर बारह गांधीनगर का रहने वाला है। अंकित जो है ये पुत्र राम नरेश, ये करौली दमा जिला रायबरेली उत्तर प्रदेश का है और इकबाल जो है ये शक्ति पार्क का रहने वाला है गुड़गांव।
किस रंजिश के चलते हत्या करना चाह रहे थे सर?
इनकी पहले से आपस में कोई किसी बात को लेके दुश्मनी थी और उस बात को लेके ये इस सरवण की हत्या करना चाह रहे थे।
कहाँ से गिरफ्तार किया गया सर?
इनको अपना
लेजर वैली पार्क।
लेजर वैली पार्क के पास से गिरफ्तार किया।
ठीक है सर।